आज मम्मी ने Rajma chawal बनाया, मेरा फेवरेट है। मम्मी को बहुत दिन से बोल रहा था बनाओ, तो आज ही बनाई है। बहुत अच्छा है। अगर आप भी जानना चाहते हैं कैसा बनाते हैं तो जब मम्मा वीडियो अपलोड करेगी ना तब देखना। अब मैं खाना खाने जा रहा हूँ।
तो शुरू करते हैं हम rajma chawal की रेसिपी। यहाँ पे मैंने लिए है राजमे। ये ब्राउन कलर का Rajma है। इसे मैंने अच्छे से रात भर भिगा दिया था। देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। बस इसे अभी हमें प्रेशर कुक करना है। यहाँ पे मैंने लगभग डेढ़ सौ से 200 ग्राम Rajma लिया था, क्योंकि सिर्फ एक ही बार के लिए बना रही थी और हम खाने वाले सिर्फ तीन जन थे। तो थोड़ा ऊपर तक आने लायक मैंने उसमें पानी डाल दिया और इसी के साथ एक आलू छील के डाल दिया और थोड़ा सा नमक। नमक आप इस स्टेज पे थोड़ा सा कम ही डालिए, क्योंकि आगे चल के जब हम वापस इसमें नमक डालेंगे तो ये बैलेंस हो जाएगा। बस इसे अच्छे से हमें मिला लेना है और फिर गैस चालू करके इसे सीटी लगा देना है। इसे मैंने फुल फ्लेम पे लगभग दो से तीन सीटी दिया था और फिर स्लो फ्लेम पे रख के दो मिनट, दो से पाँच मिनट के बाद गैस बंद कर दिया था। यहाँ पे मैं राइस की तैयारी कर रही हूँ। ये मेरे पास छोटा दाना वाला टुकड़ा चावल है बासमती का, तो इसका हम एक बघार राइस या jeeera rice जैसे बना लेते हैं। ये राजमे के साथ बहुत अच्छे से जाता है। तो Rajma मैंने अलग गैस पे शिफ्ट कर दिया और यहाँ पे मैंने दूसरा कुकर ले लिया। कुकर में डाल दिया घी और उसी के साथ ये थोड़े से खड़े मसाले, पेपर है, बड़ी इलायची, जीरा, तेज़पत्ता और थोड़ा सा स्टार अनीज़ और थोड़ा सा सिनेमन। तो इन सब चीज़ों को हमें घी में अच्छे से भून लेना है। लगभग दो एक मतलब thirty seconds is also enough actually. जैसे ये इसका फ्रेगरेंस बाहर निकल के अच्छे से आ जाएगा, हमें इसमें भिगाया हुआ चावल डालना है। ये चावल को मैंने लगभग आध, आधा घंटा तक भिगा के रख दिया था। अब ये ऑप्शनल स्टेप है दोस्तों, अगर आप चाहो तो इसमें एक मैगी का क्यूब भी डाल सकते हैं। इससे जो है पुलाव को एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाता है। तो राइस मैंने डाल दिया, मैगी भी डाल दिया। इसे एक बार हम अच्छे से चला लेंगे और फिर गरम-गरम पानी इसमें डालना है। नॉर्मल टेम्परेचर वाला पानी ना डालें, क्योंकि फिर ना चावल खिले खिले नहीं बनते। तो अच्छे से गरम-गरम बॉइलिंग वाटर आप साइड में रख सकते हैं पानी बॉईल करने के लिए। बस इसमें गरम-गरम पानी डाल दीजिए। पानी का अंदाज़े के लिए जितना आपका चावल है ना, उससे हल्का सा एक आधा इंच ऊपर तक पानी आ जाना चाहिए। बस इसमें आप नमक डाल दीजिए और जैसे ही ये बॉयल आ जाएगा ना पानी और चावल में, और चावल और पानी का लेवल थोड़ा बहुत सिमिलर हो जाएगा, तो हमें इसके ऊपर का जो लिड है वो कुकर का वो लगा देना है और हाई फ्लेम पे इसे एक सीटी दे के स्लो फ्लेम पे पाँच मिनट रख के गैस की फ्लेम बंद कर देना है। तो वो भी मैंने साइड में रख दिया है। यहाँ पे देखिए साइड, साइड बाय साइड हमारे राजमे भी बॉईल हो चुके हैं अच्छे से। मैं आपको एक मैश करके भी दिखा देती हूँ। देखिए अभी ये बहुत गर्म है तो ये अच्छे से मैश हो रहा है और आलू भी अच्छे से बॉईल हो गया रहेगा ऑब्वियसली, क्योंकि इतने सीटी तो लगा ही दिए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, ये आलू को मैं अलग से निकाल के रख दूँगी।
तो दोस्तों, आप जो रेसिपीज़ देख रहे हो, वो कैसे लगता है आपको प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब मैं इसका मसाला रेडी कर रही हूँ दोस्तों। ये जो कढ़ाई देख रहे हैं ना आप, अरबों खरबों साल <laughs> पुरानी लगती रहेगी। नहीं, लेकिन ये मेरी सास की सास की कढ़ाई है और बहुत ही ज़्यादा प्यारा है ये कढ़ाई हमारे घर में। और मैं ऐसा मानती हूँ कि इस कढ़ाई में जो भी आप पकाओ ना, सिंपल से सिंपल डिश पकाओ ना, ये बहुत टेस्टी बनता है इस कढ़ाई में। ठीक है ना? तो मैंने इसमें डाल दिया तेल, हरा मिर्ची और प्याज और उसी के साथ प्याज, जब प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया था तो मैंने इसमें डाल दिया अदरक लहसुन का पेस्ट। जैसे ही अदरक लहसुन का पेस्ट का जो स्मेल थोड़ा सा निकल जाए, उसका कच्चापन दूर हो जाए, इसमें डाल देना है टमाटर। देखिए अब टमाटर अच्छे से लाल लाल रस वाले टमाटर आ रहे तो वो यूज़ कीजिएगा ताकि मसाला जो है, जो ग्रेवी है, वो अच्छे से पक जाए। ठीक है तो जैसे ही टमाटर सॉफ्ट हो जाएँगे, हम इसमें डाल देंगे मसाले। मसालों में मैंने लिया है कश्मीरी चिली पाउडर और ये है धनिया पाउडर, ये कश्मीरी चिली पाउडर है और ये थोड़ा सा Rajma मसाला लिया है। बस इन सब चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है और वहीं पे जो हमने आलू निकाल के रख दिया था ना साइड में, उसे छोटे छोटे टुकड़े काट के इसमें डाल देना है ताकि आलू भी अच्छे से स्मैश हो जाए इसी मसाले में। देखिए अब मसाले ने तेल छोड़ दिया है मतलब ये अच्छे से भून गया। लगभग ये सारे इसमें भूनने में लगभग पाँच से आठ मिनट चले जाएँगे। अब जो बॉईल किया हुआ Rajma है, बस हमें उसे इस सारे मसाले में डाल देना है और अच्छे से मिक्स करना है। आप इस स्टेज पे थोड़ा सा हरा धनिया डाल दीजिए, थोड़ा सा आप, अगर आपको ज़्यादा पतला चाहिए तो थोड़ा आप पानी भी इसमें डाल के कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। क्योंकि हमने इसमें एक उबला हुआ आलू डाला था ना तो ग्रेवी जो है पतली पतली नहीं बनेगी, अच्छी गाढ़ी ग्रेवी बनेगी। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये ऑलमोस्ट रेडी है। आप चाहो तो ऊपर से थोड़ा गरम मसाला या थोड़ा सी कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है दोस्तों, ज़रूर बनाइएगा। और जो मैंने राइस बनाया था, जो बघार राइस या jeeera rice बोल सकते हैं, वो भी रेडी हो गया था तो मैंने उसे प्लेट में निकाल दिया, ऊपर से Rajma डाल रही हूँ, पापड़ के साथ खा रहे बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था दोस्तों। ये देखिए मेरा बेटा खा रहा है।
हम्म वाह मस्त बना है। मस्त है।
क्या बनाया आज?
आज मम्मी ने Rajma chawal बनाया, मेरा फेवरेट।
थोड़ा ज़ोर से बोलना।
आज मम्मी ने Rajma chawal बनाया, मेरा फेवरेट है। मम्मी को बहुत दिन से बोल रहा था बनाओ तो आज बनाइए। बहुत अच्छा है। अगर आप भी जानना चाहते हैं कैसा बनाते हैं तो जब मम्मा वीडियो अपलोड करेगी ना तब देखना। तब मैं खाना खाने लगा।